दोस्तों, सिंगापुर एंड मलेशिया के बीच में जो टी ट्वेंटी आई सीरीज़ खेला जाएगा उसके फर्स्ट मैच में आपके मन में कुछ सवाल ज़रूर से होंगे, जैसे कि इस मैच में हमें कौन से कौन से प्लेयर को पिक करना चाहिए, अगर हम ग्रैंड लीग खेल रहे हैं तो वहाँ पे कौन से ग्रैंड लीग के ट्रम्प पिक्स होने चाहिए जिनका सिलेक्शन पाँच परसेंट से लेके दस परसेंट तक है, उनके बारे में भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। अच्छा, पिच कैसे होने वाले हैं, पेसर्स को ज़्यादा फेवर करता है या स्पिनर को, या फिर बैटर्स को हमें भर भर के अपने टीम में लेने हैं, कैसा टीम कॉम्बिनेशन होना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन, हर एक चीज़ के बारे में आपको इस वीडियो पे पता चलेगा। प्लस दोनों टीम्स जब एक दूसरे के अगेंस्ट खेले हैं हेड टू हेड मैचेस, उसके भी रिकॉर्ड्स मैं आपको इसी वीडियो में दिखाने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा ना, यहाँ पे जाएंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक्स देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पर क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे साथ हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाएं, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट एंड बाकी जितने भी domestic men's, women's and international matches शुरू होने वाले हैं उनके फाइनल अपडेट्स वहीं पे आते हैं। तो kindly Telegram and Instagram channel पे जुड़ ज़रूर जाइएगा। अच्छा, ये मैच खेला जाएगा शाम के पाँच बजे से इंडियन समय अनुसार। कहाँ पे खेला जाएगा? Indian associate cricket ground Singapore में। तो ये सिंगापुर का होम मैच एंड मलेशिया का एवे मैच होने वाला है। सबसे पहले इस मैच का फाइनल अपडेट आपको हमारे Telegram चैनल पे मिलेगा। जो भी चेंजेस होंगे इस पर्टिकुलर वीडियो टीम से वो मैं आपको फाइनल अपडेट के दौरान Telegram चैनल पे शेयर करूंगा। Telegram चैनल का लिंक इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे, एकदम ऊपर वाला जो पिन्ड कमेंट है वहाँ पे आपको मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं। बाकी वेन्यू स्टैट्स के बारे में बात करेंगे। इस वेन्यू पे तेरह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले गए हैं, जहां पे छः बार बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम तो सात बार बैटिंग सेकंड करने वाले भी टीम जीते हैं। देखिए, इस वेन्यू पे ना ज़्यादा मैचेस नहीं हुए हैं तो पिच लगभग फ्रेश होगा ऐसा आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ठीक ठाक स्कोरिंग ग्राउंड यहाँ पे होता है, ठीक है। एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट 149 का रहा है, डिसेंट स्कोर है। स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे 150 के नीचे छः बार गया है, ठीक है। 150 एंड 169 के बीच में तीन बार और 190 के ऊपर दो बार गया है। जब जब 190 के ऊपर गया है ना, चेज होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहा है। 150 टू 160 लगभग चेज हुए हैं और दोनों टीम्स को कंपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली सिंगापुर थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है एंड उनके ही होम ग्राउंड पर मैच खेला जा रहा है।
Last T twenty I match जो इस वेन्यू पे खेला गया था सिंगापुर एंड जिम्बाब्वे के बीच में, सिंगापुर 167 फॉर 7 किया था, ये 2019 में खेला गया था, ठीक है। और जिम्बाब्वे उसको आसानी से चेस किया था, 8 विकेट से मैच को जीते थे। पेसर्स 4 विकेट निकाले थे तो स्पिनर्स 3 विकेट निकाले थे। इस वेन्यू पे पेसर्स एंड स्पिनर्स का लगभग इक्वल रोल ही रहता है, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड मैचेस के बारे में। देखिए, ये दोनों टीम ज़्यादा एक दूसरे के अगेंस्ट नहीं खेला है प्रीवियसली। एक 50 ओवर का मैच और एक टी ट्वेंटी मैच खेला है, उससे ही हम हेड टू हेड स्टैट्स को जज करेंगे, ठीक है। दोनों बार ही सिंगापुर जीता है without any feather of a doubt. Malaysia जो 50 ओवर का मैच खेला था 201 रन बना के ऑल आउट हो गए थे और सिंगापुर उसको चेस कर लिए थे। मलेशिया की तरफ से वी सिंह 73 किए थे टॉप ऑर्डर में, ए फेस टीम के कैप्टन 23 किए थे, एस शरीफ 24 किए थे, एन रहमान 31 किए थे प्लस एक विकेट 4 ओवर बॉलिंग किए थे उस मैच में, एस फित्री 2 विकेट निकाले थे, फिलहाल नहीं है, डी मोगन भी नहीं है अभी, ठीक है। अभी उसी मैच में जब सिंगापुर चेस करने आए थे, रंगा राजन 0 रन किए थे, हालांकि 2 विकेट निकाले थे बॉलिंग करते समय। एन परम 66 किए थे, इनका सिलेक्शन अंडर 15% आपको दिखेगा, बट ज़रूर से आप ट्राई कर सकते हैं। टिम डेविड जो कि अभी नहीं है, 95 किए थे, तब सिंगापुर की तरफ से खेलते थे। ए महबूब विकेटलेस गए थे, वी वस्करन 3 विकेट, ए सुनील 1 विकेट और ए कृष्णा का नाम आपको बार बार दिखेगा जो कि 3 विकेट निकाले थे उस मैच में, लेग ब्रेक बॉलर हैं, ठीक है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं उस टी ट्वेंटी मैच के बारे में जहां पे सिंगापुर ने बैट फर्स्ट किया, 239 फॉर 3 किए थे एक टी ट्वेंटी मैच में। मलेशिया 111 पे ही ऑल आउट हो गए थे थैंक्स टू टिम डेविड जो कि 32 बॉल्स पे 95 कर दिए थे। एस चंद्रमोहन जो कि 47 किए थे, one of the consistent batters Singapore के तरफ से। A Sunil batting plus bowling दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन दिए थे। ए कृष्णा का नाम आपको फिर से दिखेगा 4 विकेट के साथ, तो A Krishna against Malaysia is very dangerous, ठीक है। अहमद फैज़ का नाम दिखेगा 25 रन के साथ। एस अजीज़ का नाम आपको दिखेगा मलेशिया की तरफ से जो कि 23 किए थे। रामली 23 किए थे। यहाँ पे फित्री श्याम 1 विकेट फिलहाल नहीं है। खिजर हयात 1 विकेट, हालांकि काफ़ी एक्सपेंसिव गए थे। एस इदराज भी एक्सपेंसिव जाने के साथ साथ 1 विकेट निकाले थे। अच्छा, अब विजिटिंग टीम मलेशिया के बारे में बात कर लेते हैं। इनके कुछ रीसेंट मैचेस पहले हम देख लेंगे। जो ये रीसेंट मैच खेले थे नेपाल के अगेंस्ट, नेपाल 223 फॉर 5, मलेशिया 138 पे ही सिमट गए थे। वी सिंह इनके तरफ से स्टैंड आउट बैटर रहे थे कैप्टन फयाज अहमद के साथ, और पी सिंह इनके तरफ से मेन बॉलर रहे थे 1 फॉर 34। फिर S Idras 1 for 43, M Amir 1 for 36, M Wafiq 1 for 39।
नेक्स्ट मैच जहां पे मलेशिया 196 फॉर 6 किए थे, पीएनजी जैसा टीम 8 विकेट से इनके सामने मैच को जीत गए थे। इससे हमें क्या समझ में आता है कि मलेशिया का जो बॉलिंग है ना उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, बट इनका बैटिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। जहाँ पे जुल्फिकली 46 किए थे, फयाज अहमद 63 किए थे, वी सिंह 5 बॉल में 10 रन बना के आउट हो गए थे, ठीक है। यहाँ पे एस इद्रास का एक विकेट और सैयद अजीज़ जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं 64 रन और 3 ओवर भी किए थे। नेक्स्ट मैच देखेंगे 114 फॉर 8 मलेशिया, नेपाल उसको आसानी से चेस किए थे। अब नेपाल का बॉलिंग अटैक कितना स्ट्रांग है आपको भी पता है, उनके सामने मलेशिया का बैटिंग ज़्यादा नहीं चला। वी सिंह 0 रन बना के आउट हो गए थे, जुल्फिकर 32 किए थे, फयाज अहमद टीम के कैप्टन 24 किए थे। सैयद अजीज़ का नाम आपको फिर से दिखेगा जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दिए हैं। एम आमिर भी थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेते हैं, एक विकेट भी निकाले थे। पी सिंह इनके मेन बॉलर हैं, without any feather of a doubt P Singh इनके मेन बॉलर हैं जो कि पावर प्ले में भी डालते हैं, डेथ ओवर्स में भी डालते हैं। नेक्स्ट मैच मलेशिया 180 फॉर 3, यहाँ पे पीएनजी को बीट भी किए थे, बहुत क्लोज मार्जिन था बट बीट किए थे, ठीक है। जहाँ पे वी सिंह का परफॉर्मेंस आया था, फैज़ अहमद का नाम आपको फिर से दिखेगा। तो ये दोनों बैटर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, एक टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, एक नंबर 3 पे आते हैं। सैयद अजीज़ का नाम आपको फिर से दिखेगा, बैटिंग प्लस बॉलिंग, ठीक है, इनका नाम भी बार बार आ रहा है। फिर मुनियंडी खेले थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉलर है, एक्सपीरियंस काफ़ी रखते हैं, 4 विकेट निकाले थे। पी सिंह जैसे कि मैंने बोला इनके one of the main bowlers हैं, 3 विकेट के साथ, एंड एम वाफिक 3 विकेट निकाले थे पावर प्ले में, ठीक है। अब इनके प्लेइंग 11 विद बैटिंग ऑर्डर के बारे में जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं। जेड जुल्फिकली के साथ वी सिंह ओपनिंग करेंगे। वी सिंह रिसेंटली जो क्लब लेवल के मैचेस खेले हैं, सेकंड 11 के मैचेस खेले हैं, वहाँ पे बॉलिंग भी किए हैं, बट अपने देश के लिए जब वो खेलते हैं जनरली विकेट कीपिंग ड्यूटी संभाल लेते हैं कभी कभी, और ज़्यादातर एज अ मेन बैटर ही खेलते हैं, बॉलिंग नहीं डालते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। बट ये ताबड़तोड़ बैटर है, ठीक है। Zulfikli on off on off performance देते हैं। जब वी सिंह चलेंगे तो जुल्फिकले नहीं चलेंगे, ये आप लिख के रख लो। जब वी सिंह जल्दी आउट होंगे तो जुल्फिकले ऐसा परफॉर्मेंस आपको दे सकते हैं, लगभग 30, 35, 40 तक कर सकते हैं अगर वी सिंह जल्दी आउट होते हैं तो। ये मैंने नोटिस किया है एक पैटर्न। तो अगर आप वी सिंह को अपने ग्रैंड लीग के टीम में नहीं ले रहे हैं तो जुल्फिकले को ज़रूर से ले लीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन कम है। अगर 35, 40 करके आपको ग्रैंड लीग में काफ़ी ऊपर लेके जा सकते हैं। और अगर वी सिंह को आप ले रहे हैं, सीवीसी बना रहे हैं, तो जुल्फिकले को बिल्कुल मत लीजिएगा। फयाज अहमद टीम के कैप्टन नंबर 3 पे आते हैं। रीसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं 12-0-9, उतना कुछ खास नहीं रहा है। फिर 39, 1, 33, 23, 63, 24, 51 ऐसा करके परफॉर्मेंस किए हैं, तो काफ़ी अच्छे बैटर हैं, बिल्कुल हम ट्राई करेंगे।
एस अजीज़ बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग नंबर चार पे कंसिस्टेंटली आते हैं और परफॉर्मेंस भी किए हैं। देखिए तेरह रन पाँच विकेट, पच्चीस रन एक विकेट, बारह रन बीस रन और एक विकेट, ऐसा करके परफॉर्मेंस किए हैं। तो one of the important CVC option, top order में बैटिंग भी कर रहे हैं प्लस बॉलिंग से भी विकेट्स निकाल रहे हैं। ए हफीज़ लोअर मिडिल ऑर्डर को संभालते हैं, zero eighty nine zero four ऐसा कुछ रिसेंट फॉर्म रहा है, उतना खास नहीं है। S Muniandy batting plus bowling ये भी कर लेते हैं और गुच्छे में विकेट निकालते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इनको हम बिल्कुल ट्राई करेंगे अगर खेलते हैं तो, क्योंकि इनको कुछ कुछ मैचेस में नहीं खिलाया जाता है। M Aamir left arm orthodox और अनवर रहमान लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, इन दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स में से कोई एक खेलेगा। ज़्यादा चांसेस एम आमिर के हैं क्योंकि ज़्यादा बेहतर बैटर है in comparison to Anwar Rahman. ये एम आमिर का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे 258 नहीं 25 प्लस 0 फॉर 12 होगा। ठीक है, P Singh left arm orthodox, इनके one of the main bowlers और I should say that their main bowler. ठीक है, तीन विकेट यहाँ पे, एक विकेट यहाँ पे, एक विकेट यहाँ पे, दो विकेट यहाँ पे। ठीक है, V Unni right arm off break, सिर्फ एक ही विकेट निकाले हैं लास्ट पाँच मैच में, उतना कुछ खास मुझे नहीं लगे हैं। बाकी एम वाफिक है left arm medium fast and इस इदरास है राइट आर्म मीडियम फास्ट, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, डेथ ओवर्स में डालते हैं। यहाँ पे एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, एक विकेट, ऐसा कुछ रिसेंट फॉर्म ये मुवाफिक का रहा है एंड एस इदरास का एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, ऐसा कुछ रिसेंट फॉर्म रहा है। दोनों ही पिछले पांच मैचेस में तीन विकेट निकाले हैं। पावर प्ले में पी सिंह डालते हैं एम वाफिक एंड एस इदरास के साथ। डेथ ओवर्स में मुनियंदी, इदरास एंड पी सिंह डालेंगे। अच्छा, अब बिना देरी किए बात कर लेते हैं होम टीम सिंगापुर के बारे में। इनका प्लेइंग 11 विद बैटिंग ऑर्डर कैसा होना चाहिए, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। इनके तरफ से रोहन रंगाराजन मेरे हिसाब से ओपनिंग करने चाहिए, प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हैं। 50 ओवर में ज़्यादा ओवर्स डालते हैं एंड टी ट्वेंटी मैच में उतने ज़्यादा ओवर्स नहीं डालते हैं, जैसे कि आप रिसेंटली देख सकते हैं। अपने देश के लिए जो जो मैचेस खेले हैं रिसेंटली 9-10 मैचेस में बॉलिंग नहीं डाले हैं टी ट्वेंटी मैचेस में। ठीक है, यहाँ पे ए मुत्रेजा उनके साथ ओपनिंग करने चाहिए। अब उनके साथ ना एस चंद्रमोहन भी बहुत बार ओपनिंग करने आते हैं, बट एस चंद्रमोहन नीचे भी बहुत बार खेले हैं, तो मुझे लगता है ए मुत्रेजा जो कि एक जेन्युइन ओपनर है उनके साथ ओपनिंग करने आएंगे रोहन रंगाराजन। रोहन रंगाराजन डिसेंट बैटर हैं, बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस ज़्यादा है ए मुत्रेजा से। ए मुत्रेजा अगेन एक one of the consistent batter, 71, 0, 35, 17, 23, 11, 57। जब चलेंगे तो 50 प्लस करते हैं, नहीं तो अंडर 10 अंडर 15 भी आउट हो सकते हैं। ठीक है, नवीन परम एक हेड टू हेड मैच में इनका परफॉर्मेंस भी है, बट वो 50 ओवर वाला मैच था। ये नंबर 3 पे जनरली खेलते हैं, इस मैच में भी नंबर 3 पे आइदर चंद्रमोहन खेलेंगे और नवीन परम। अगर चंद्रमोहन नंबर 3 पे आते हैं तो नवीन परम आएंगे नंबर 4 पे, अगर नवीन परम नंबर 3 पे खेलते हैं तो चंद्रमोहन आएंगे नंबर 4 पे। अब चंद्रमोहन भी one of the consistent batters हैं, 32, 47, यहाँ पे 28, 40, 51, बीच में 900 का एक रफ पैच रहा था, वो सभी के गेम में आता ही है एक टाइम।
बाकी चंद्रमोहन आपको हमेशा दिखेंगे 30, 25, 35, 45 ऐसे स्कोर करते हुए, ठीक है। आर्यमान सुनील जो कि हमेशा बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दिए हैं, right hand batter and right hand medium fast, generally एक फिनिशर का रोल अदा करते हैं। यहाँ पे आठ रन दो विकेट, सोलह रन एक विकेट, सात रन एक विकेट, छः रन, ठीक है, ऐसा करके परफॉर्मेंस किए हैं। आर्यन दत्ता जो कि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, लोअर मिडिल ऑर्डर मुझे कहना चाहिए, या फिर आर्यमान सुनील, ये Dream11 and other application में ना इनका नाम आर्यमान उचिल नाम से आपको दिखेगा, you C H I L, ठीक है, बट ये इनका नाम आर्यमान सुनील है। Right hand batter and right arm medium fast, recent form काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल खिलाया जा सकता है एज एन एक्स्ट्रा ऑलराउंडर, ठीक है। ऑलरेडी इनके टीम में बहुत सारे ऑलराउंडर हैं। फिर मनप्रीत सिंह आपको दिखेंगे जो कि विकेट कीपिंग ड्यूटी संभालेंगे। रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं है, एक फोर्टी टू not out के अलावा कुछ खास पारी नहीं खेले हैं। Janak Prakash one of the main bowlers, right hand batter and right arm medium fast, जो कि पावर प्ले में डालते हैं, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन देते हैं, ये इनका एडवांटेज है, ठीक है। ये डाइसी पिक होंगे, अगर इनको विकेट मिलता है तो बहुत अच्छा, नहीं तो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, इसीलिए one of the important picks में से आ जाएंगे। उनके बाद आ जाते हैं अनंत कृष्णा जो कि लेग ब्रेक बॉलर है, यानी हेड टू हेड रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, रीसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। जैसे कि आप देख सकते हैं हर एक मैच में दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट तो निकाले ही हैं, मतलब तीस से चालीस पॉइंट तो कहीं नहीं गए अनंत कृष्णा से, ठीक है। Vinod Bhaskaran left arm orthodox spinner, एक मैच में दो विकेट, उसके बाद तीन मैच में विकेटलेस, चार मैच में विकेटलेस रहता, ठीक है। तो रिसेंट फॉर्म विनोद भास्करन का डिसेंट है। अमीद सॉरी अमजाद महबूब जो कि कैप्टन है and right arm medium fast bowling डालते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट, यहाँ पे तीन विकेट निकाले हैं, थ्री फॉर ट्वेंटी, यहाँ पे थ्री फॉर ट्वेंटी नाइन, तो गुच्छे में विकेट निकालते हैं। स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे। पावर प्ले में कौन कौन डालेंगे? Baskaran, Prakash and Mahboob. Death overs में प्रकाश एंड महबूब का ओवर्स तो रहता ही है, Mahboob being the captain death overs में डालते हैं, ठीक है। दोस्तों हो सकता है बहुत सारे नए प्लेयर्स के नाम हमने इंट्रोड्यूस किए हैं, इसीलिए आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा हो। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को दूसरा बार एंड तीसरा बार भी देखिएगा अगर ज़रूरत हो तो, ताकि हर एक प्लेयर के बारे में आपको क्लैरिटी मिल जाए, हर एक प्लेयर क्या करता है, कैसे करता है, सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आ जाए एंड दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन में वी सिंह, जैसे कि मैंने बोला वीरनदीप सिंह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मलेशिया की तरफ से टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आ, इनके बाद एम सिंह आते हैं जो कि विकेट कीपिंग ड्यूटी संभालेंगे सिंगापुर के तरफ से, नंबर पाँच नंबर छः पे बैटिंग करेंगे, उतने भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रैंड लीग में आप चाहे तो आप सिंगापुर का टॉप ऑर्डर को अगर आप मिस कर रहे हैं ना, तो वहाँ पे एम सिंह को उस पर्टिकुलर ग्रैंड लीग के टीम में आप ले सकते हैं, नहीं तो अवॉइड करके ही चलिएगा। ए देसाई शायद से नहीं खेलेंगे। बैटिंग सेक्शन में आएंगे अहमद फैज़, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मलेशिया के कैप्टन है। बाकी आर गजनबी, इनके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं।
रेजा गजनवी बेसिकली एक टॉप ऑर्डर बैटर हैं जो कि इस मैच में शायद ना खेले मेरे हिसाब से, हालांकि 90% सिलेक्टेड है, आप बिल्कुल ले सकते हैं। ये 22 इनिंग में 401 रन बना चुके हैं टॉप ऑर्डर में। एवरेज देखेंगे तो 19 पॉइंट समथिंग इनका एवरेज है, उतने भी कुछ खास बैटर मुझे नहीं लगे हैं और टी ट्वेंटी मैचेस में ये बॉलिंग भी नहीं डालते हैं, तो मुझे पर्सनली उतने खास नहीं लगे हैं। आर गजनवी आपको लेना है बिल्कुल ले सकते हैं। उनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे एन रहमान लगे हैं, बिल जिनको आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं कि हेड टू हेड मैच में परफॉर्मेंस भी है। एस चंद्रमोहन 86% सिलेक्टेड है, लेना बनता है। के हयात दुआरानी अगर खेलेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। Are Rangarajan batting plus bowling दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, हालांकि टी ट्वेंटी मैच में टॉप ऑर्डर में बैटिंग ज़्यादा करते हैं, बॉलिंग शायद उतना ना करे, बट टॉप ऑर्डर के बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटर हैं, ठीक है। मुतरेजा का रिसेंट फॉर्म मैंने आपको दिखाया है, one of the consistent batter है। एंड सेम विद जुल्फिकले, जो कि वी सिंह अगर चलेंगे तो नहीं चलते हैं, अगर वी सिंह जल्दी आउट होते हैं तो जुल्फिकले बिल्कुल चलेंगे। हफीज़ उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। आर्यन दत्ता शायद ना खेले। ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, J Prakash batting plus bowling दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सीवीसी ऑप्शन। सैयद अजीज़ भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि नंबर चार पे कंसिस्टेंटली आते हैं, प्लस तीन से चार ओवर तो डालेंगे ही डालेंगे, इंपॉर्टेंट है। ए उचिल जिनके बारे में बात कर रहा था कि ए सुनील है, ठीक है, चार ओवर डालेंगे, important lower middle order batter plus bowling कर लेते हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट होंगे। We Unni right arm off break उतने कुछ खास मुझे नहीं लगे हैं। एम शादात भी शायद फर्स्ट मैच को मिस करे। एन परम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटर हैं जो कि नंबर तीन पे बैटिंग करते हैं और काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, तो इसलिए मैं बोलूँगा अगर ट्राई करना है थोड़ा सा रिस्क लेके ऑलराउंडर सेक्शन में किसी एक प्लेयर को, तो एन परम को करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। और हाँ, एम आमिर जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग चार ओवर तो ये बंदा डालेगा ही अगर खेलेगा तो, ठीक है, और उसके साथ साथ बैटिंग भी कभी कभी इनको प्रमोशन दिया जाता है हिटिंग के लिए, तो एम आमिर सिर्फ दो परसेंट सिलेक्टेड है, बैटिंग प्लस बॉलिंग इंपॉर्टेंट होंगे। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे मुनियंदी आपको दिखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। ए महबूब टीम के कैप्टन, बहुत ही इंपॉर्टेंट। पी सिंह आपको दिखेंगे, one of the important bowlers, मैंने पहले भी आपको बोला है। और थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा एस इद्रास जो कि कंसिस्टेंटली चार ओवर डालते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। फिलहाल मैं ये चारों बॉलर के साथ जाना चाहूँगा। ग्रैंड लीग में आपको बस्करन बहुत अच्छा विनिंग अमाउंट करवा सकते हैं, तीन परसेंट सिलेक्टेड है सिर्फ, ए कृष्णा सिक्सटी परसेंट। अच्छा, फिलहाल मेरा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बना है जहां पे कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करेंगे। एस अजीज़ मेरे कैप्टन होंगे, वाइस कैप्टन जनक प्रकाश होंगे। आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं इन बॉलर्स में से किसी को, इस मैच में बॉलर्स बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बाकी इस मैच का फाइनल अपडेट आपको हमारे Telegram चैनल पे ही मिलेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के पिन्ड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं डेडलाइन के ठीक दस से पंद्रह मिनट पहले।